नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल गरुड धर्मार्थ पर दोस्तों, अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं, तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें दोस्तों, सोमवार की राज चुपचाप फेंक देना यहां पर पांच काली मिर्च जीवन के हर दुख से मिल जाएगी आपको मुक्ती, शनिदेव महाराज जी की कृपा से आपके जीवन में होगी धन की वर्षा, यदि आप अपने जीवन में चल रही हर तरह की समस्या, परेशानी, दुख से मुक्ती पाना चाहते हैं और यदि भाग्य और किस्मत बदल जाए, आपका साथ दे, तो सोमवार के दिन केवल काली मिर्च का उपाय कर लीजिए जिसके बारे में हमारे धर्म शास्त्र में वर्णन है, जोतिश शास्त्र में कहा गया है काली मिर्च शनी ग्रह का कारक वस्तू होती है यदि आपके जीवन में आप शनी दोश से परेशान है, घर का वास्तु दोश ठीक नहीं है किसी बीमारी ने आपको जकड लिया है आपके जीवन में धन टिक नहीं रहा है आपको लगातार धन की हानी हो रही है आप अपने जीवन में देख रहे हैं कि आपका व्यापार चौपट हो गया है तो दोस्तों, मान के चलिए आपके जीवन में शनी ग्रह अच्छा नहीं चल रहा है। काली मिर्च शनी ग्रह से जुड़ी हुई होती है। और यदि आपने काली मिर्च का उपाय सोमवार के दिन किया, तो यकीन मानिये, इसका आपको पलट करके करोडों गुना लाब मिलेगा। ये सत्य है, बिना मेहनत किये धन कमाने की बाद सोचना व्यर्थ है। मगर कभी कभार चमतकार होते हैं और अचानक ही धन की प्राप्ती होती है। फिर चाहे बहुत अच्छी नौकरी मिल जाए, या आपकी सैलरी बढ़ जाए, या फिर व्यापार में अचानक से तेजी आ जाए और बेशुमार आपको धन की प्राप्ती हो जाए। यदि आप चाहते हैं कि आपके जीवन में ऐसा चमतकार हो, तो आज इस वीडियो में बताये हुए उन उपायों को कर लीजिए, जो आपको काली मिर्च के द्वारा सोमवार के दिन करना है। और आप अपने जीवन में देखेंगे कि आपको एक सकारात्मक और चमतकारी बदलाव देखने को मिलेगा, ना केवल को काली मिर्च के उपाय करके अपने जीवन में हर तरह की परेशानी समस्याओं से मुक्ती मिल जाएगी, बलकि शनिदेव की कृपा से आप अपने जीव बलकि काली मिर्च का उपाय करके आप अपने जीवन में अपने भाग्य और भाग्य का साथ पा सकते हैं। कितना भी परिश्रम कर ले, कभी भी उसका कुछ भी नहीं हो सकता है, वो कभी भी आगे नहीं बढ़ सकता है। परंतु कर किसी मनुष्य का शनिग्रह मजबूत है और वह मनुष्य गलत निर्णय भी लेगा, उस निर्णय से को फाइदा पहुँचता है। इसलिए हमारे धर्म शास्त्र में कहा गया है कि शनि महाराज जी की कृपा, जिस मनुष्य को भी मिल जाती है, उस मनुष्य को पती बनने से रोक पाता है। परन्तु यदि शनि महाराज जी की गलत द्रिष्टी किसी मनुष्य पर पढ़ जाती है, तो वो करोड़पती मनुष्य तुरंत ही भिखारी बन जाता है। इसलिए दोस्तों, बहुत से लोग जो होते हैं, वो साढ़े साती और से डरते हैं। ये बात है, जो शनि महाराज जी की गलत द्रिष्टी की वजह से किसी भी मनुष्य के जीवन में आ जाते हैं, और यदि आपके मान लीजिए, आपने ऐसी कोई गलती कर दी थी, जिसकी वजह से शनि देव आपसे रुष्ट हो गए, और आपकी साढ़े साती चल रही है, इन उपायों को करने के बाद आप अपने जीवन में खुद देखेंगे कि कैसे एक चमतकारी और सकारात्मक बदलाव आएगा, इसी दोस्तों इस वीडियो को ना केवल अपने लिए, अपने परिवार के भले के लिए लास्ट तक अंत तक देखिएगा, क्योंकि यह जो कि शनिदेव जी की कृपा आपके और आपके परिवार पर सदैव बनी रहे, शनिदेव महाराज जी के आशीरवाद से आपके जीवन में धन की वर्शा हो, आप जिस कार्य को शुरू करें, उस कार्य में आपको सफलता हासिल हो, शनिदेव जी के वरदान से आप अपने में हर तरह की सफलता को हासिल करें तो पूरी सच्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ पहले तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और बॉक्स में दीजिए जैशनी महराज जी की और एक काम कीजिएगा कमेंट बॉक्स में अपनी राशे भी डाल दीजिएगा आपकी राशे के अनुसार ऐसा कोई उपाय होगा जिसको करके आपको कोई लाब पहुँच सकता है वो आपके आपके कमेंट के रिपलाई में बता देंगे इसलिए दोस्तों, सबसे पहले तो आप वीडियो लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में अपनी राशे डालना मत भूलिएगा दे दोस्तों, अब आपको हम काली मिर्च के उन उपायों के बारे में बताने आ रहे हैं जिन उपायों को करके आपके जीवन में आपको आत्मक बदलाव देखने को मिलेगा परंतु एक बात का ध्यान रखिएगा काली मिर्च का उपाय तभी लाब देता है जब इसको आप लोग नियम पूर्वक करते हैं नियम के बिना आपको करेंगे आपको कोई भी लाब नहीं मिलेगा इसलिए बहुत ध्यान से सुनिएगा कौन-कौन से हम आपको उपाय बता रहे सोमवार की किस मुहुर्थ पर आपको ये उपाय करने हैं इसलिए दोस्तों आपसे निवेदन है कि तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए पहला उपाय आर्थिक कष्टों से मुक्ति पाने का महा उपाय दोस्तों मान लीजिए आपने कोई कर्ज लिया था तो ये बात आपको भी पता होगी कर्ज के चलते लोग ना खाना ठीक से खा पा रहे होंगे ना आपको नींद आती होगी दूसरी तरफ यदि आपके जीवन में पैसा नहीं आ रहा है पैसा टिक नहीं रहा है तो भी बहुत परेशान होंगे तो यदि आप आर्थिक कष्टों से हैं और आप चाहते हैं कि आपको आर्थिक से मुक्ति मिल जाए तो ये उपाय कीजिए जो आपको हम बता नहीं रहे हैं एक मनुष्य के जीवन में आर्थिक दुख आते ही क्यों है क्योंकि उस मनुष्य का शनी ग्रह बहुत ही कमजोर हो जाता है और यदि चाहते हैं कि शनी देव जी की कृपा से आपके आर्थिक दूर सदैव के लिए खत्म हो जाए तो तीन सोमवार वह उपाय कर लीजिए जो आपको हम बताना रहे सोमवार आपको यह उपाय करना है सोमवार के बाद आपको शनी महराज जी की कृपा ऐसी मिलेगी कि आपके आर्थिक दोह खत्म हो जाएंगे आपको कोई कर्जा हुआ था जिस कर्ज के बोज में आप लोग दबते हुए चले रहे थे वह कर्ज भी खत्म हो जाएगा देखिए आपको क्या करना है पहले से आपको किसी भी श्रेणी मंदिर है और ये सूर्य के बाद आपको सारे उपाय करने है सूर्यास्त के बाद किसी भी श्रेणी मंदिर जहां ये श्रेणी मंदिर जाने के बाद सबसे वहां पर एक मिट्टी के दीपक में या पीतल के दीपक में ये सरसों का तेल लेकर के जाना है और वहाँ पर जलाना है पूर्व पूर्व दिशा में जलाएं शनी महराज जी के सामने आपको नत्मसतक होकर के खड़ा होना है वहाँ पर 11 बार शनी 40 का पाठ कर लीजिए 11 बार शनी 40 का पाठ करने के बाद आपको उसी जलते हुए दीपक में काली मिर्च डाल देंगे ये उपाए आप लोग तीन सोमवार लगातार कर लीजिए सोमवार के बाद आपको शणी महाराज जी की वो कृपा की आपके उपर कोई ऐसा दोश लगा हुआ था जिसके वजह से आप आर्थिक कष्टों से परेशान थे वह आर्थिक से आपको मुक्ती मिल जाएगी यह एक महा उपाए है दोस्तों जो प्राचीन काल के समय से चला हुआ है आप भी करके देखिए और यकीन मानिए इस उपाए से आपको बहुत ही ज्यादा लाब जिसके हिसाब से आपके घर का माहौल अच्छा नहीं है तो वह नकारात्मक शक्ती सदैव के लिए चली जाएगी देखिये दोस्तों पूरे सप्ताह क्या होता है कि आप बाहर जाते हैं आपके घर के मेंबर्स बाहर जाते हैं और वो जब आते हैं, तो अपने साथ कुछ नकारात्मक शक्तियों को ले आते हैं, जिसकी वजह से आपके घर में माहौल बिगड़ जाता है, आप चाहते हैं कि यह नकारात्मक शक्तियां आपके घर से सदैव के लिए चली जाएं। सभी सोमवार को सूर्यास्त के बाद घर के मुख्य द्वार के एक सरसों के तेल का दीपक जलाएं। शनी देव जी की कृपा में बना रहेगा। तीसरा उपाए है, शनी दोश से पाने का महा उपाए। दोस्तों, यदि आप चाहते हैं कि शनी दोश से आपको मुक्ति मिल जाए, जैसे मान लीजिए, आपकी साढ़े साथ ही चल रही है, चल रही है तो आपको क्या करना है। देखिए दोस्तों, यानि दोश वैसे मुक्ति तो नहीं मिल पाती। एक बात को समझ लीजिए, शनी दोश के प्रकोप को कम किया जा सकता है, ये बात ध्यान रखिएगा। हमारे धर्म शास्त्रों में साफ साफ कहा है कि शनी दोश से कोई भी नहीं पा सकता है। यदि किसी की साढ़े साथी चल रही है, किसी मनुष्य की गाड़ियां चल रही है, तो उसको जहेलना ही पड़ेगा। परंतु आप चाहे तो उसके प्रकोप को खत्म कर सकते हैं, अब आप खत्म करना चाहते हैं, तो आपको क्या करना है, जब तक की साथी चल रही है, जब तक आपकी गाड़ियां चल रही हैं, एक काला कपड़ा लीजिए, एक काले कपड़े में आप लोग 51 काली मिर्च डाल दीजिये, शनी मंदिर सभी सोमवार को सूर्यास्त के पास जाईए और इसी पोटली को किसी भी मनुष्य को दें। दीजिये, यदि आप सोमवार को यही करना शुरू कर, तो आपके जीवन में जो शनी दोश है, उसका प्रकोप लगभग लगभग ना के बराबर हो जाएगा। भी बहकाते नहीं हैं, हम कोशिश करते हैं कि आप भला हो सके, परन्तु आप से निवेदन है वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा। चौथा उपाय है, व्यापार को चलाने का महा उपाय। यदि आपका व्यापार ठप पड़ा हुआ है, आपका व्यापार नहीं चल रहा है, तो दोस्त इसकी कई वजह हो सकती है। हो सकता है कि आपके व्यापार में किसी ने नजर लगा दी है। हो सकता है आपके व्यापार पर ऐसा कोई दोश लग गया है, जिसकी वजह से आपका व्यापार ठप पड़ गया है। और आप चाहते हैं कि आपका व्यापार चल पड़े, तो आपको करना होगा। बहुत ही आसान सा उपाए। हम आपको बताने आ रहे हैं, बहुत ध्यान से सुनिएगा दोस्तों। देखिए, आपको बस यही करना है, शनी मंदिर जाना है, शनी मंदिर जाईए। सबसे पहले शनी मंदिर में जाने के बाद एक सरसों के तेल का दीपक जलाएं। एक सरसों तेल का। आप जो दीपक जलाएंगे, ध्यान रखिएगा, उसमें एक काली मिर्च डाल दीजिएगा। यह शनी जी के सामने करना है, आपको आप थोड़ा वहां से दूर हट जाए। शनी देव महाराज के द्रिष्टी के सामने आपको एक काला कपड़ा लेना है, काले कपड़े पर आपको एक मुठी काली मिर्च डालनी है, उसमें एक रुपए ऐसा सिक्का डालना है, जो कटा पीटा ना हो, एक दम चिकना सिक्का हो, एक रुपए का सिक्का डालिए और ग तुरंत ही ले जाकर अपने व्यापार, मतलब अपनी दुकान में, जहां से आप पैसे का लेंदेन करते हैं, वहां पर ले जाकर के रख दीजिए, केवल इतना इतना उपाए, यदि आपने कर लिया, तो आपका बंद पड़ा व्यापार शनी महाराज जी की कृपा से चल पड जिए, जह शनी महाराज जी की जो उपाए हम आपको बताने रहे हैं, वह है रोग मुक्ति का महा उपाए, यदि आपके घर पर कोई भी मनुष्य बहुत बीमार है, वह इलाज करा करा के अपना ठक गया है, और वह चाहता है, वह ठीक हो जाए, तो एक महा उपाए आप हमार कहने से करवा लीजिए मनुष्य से, और वह मनुष्य बिलकुल हो जाएगा, यह उपाए लगातार सोमवार करना है, पांच सोमवार के बाद वह रोगी मनुष्य शनीदेव महाराज जी की कृपा से ठीक हो जाएगा, आप करना कैसे उपाए इस बात को सुन लीजिएगा, देखिए, यह दिन के समय भी किया जा सकता है, रात के समय भी किया जा सकता है, तो यह उपाए करने के लिए आपको चाहिए ग्यारह काली मिर्च, जो भी मनुश्य आपके रोगी है, उसको उसके हाथ में, दाएं हाथ में, ग्यारह काली मिर्च दे दीजिए, उसके बाएं इसको अपने घर के मुख्य द्वार के दूसरी तरफ कहीं भी फेंक दें और इस साथ रोटी को किसी भी काले कुत्ते को खिला दें ये पांच सो मवार कर लें मनुश्य और पांच सो मवार के बाद वह मनुश्य आपके जन्म जन्मांतर की गरीबी, परेशानी, कष्ट और समस्याएं के तुरंत खत्म हो जाएंगी बलकि इस छोटे उपाय को करने के बाद आपके जीवन में धन की वर्शा होगी आपके जीवन में धन आने के सारे रास्ते खुल जाएंगे आपके जीवन में जो धन आएगा उसमें वृद्ध होगी लक्ष्मी के आशीरवाद से फिर आपके जीवन में आप जिस कार्य को भी शुरू करेंगे उस कार्य में आपको सफलता हासिल होगी अब आप बार बार सोच रहे होंगे कि एक रुपए के सिक्के का उपाय करके आपको माता लक्ष्मी का आशीरवाद कैसे मिल सकता है तो आपकी बता दें माता लक्ष्मी की पूजा को जब भी शुरू किया जाता है तो एक रुपए के सिक्के को रख करके पूजा को शुरू किया जाता है देखिए, होता क्या है? प्राचीन मान्यताओं के अनुसार माता लक्ष्मी की जब भी पूजा शुरू की जाती है तो मुद्रा का जो भी पहला सिक्का होता है वह रखकर ही पूजा को शुरू किया जाता है ऐसा करना शास्त्रों में बहुत शुभ बताया गया है माना ये जाता है कि धन में माता लक्ष्मी का वास होता है इसलिए कि पूजा को सदैव छोटे से मुद्रा से शुरू करना चाहिए ऐसा यदि कोई भी व्यक्ति करता है तो उस व्यक्ति की पूजा तुरंत सिद्ध हो जाती है और उस पूजा का पलट करके एक व्यक्ति को लाभ जरूर ही मिलता है इसलिए आपने देखा भी होगा जब भी आपके घर पर दिवाली की पूजा होती है धन्तेरस की पूजा होती है माता लक्ष्मी की कोई भी पूजा पाठ रखी जाती है तो माता लक्ष्मी की पूजा में सदैव एक रुपए का सिक्का रख कर ही पूजा को शुरू किया जाता है हमारे शास्त्रों के अनुसार बहुत ही शुब होता है और यदि आपने केवल आने वाले नए साल में किसी भी दिन जिस दिन माता लक्ष्मी धर्ती पर वास करने आएंगी और आपने सही मुहूर्थ पर एक रुपए के सिक्के का वह उपाय कर लिया जिसके बारे में तंत्र शास्त्र में लिखा हुआ है तो मान चलिए इस उपाय को करने के बाद तुरंत ही आपको माता लक्ष्मी का वर्दान और आशीरवाद मिलेगा जिसके बाद आपके जीवन में पूरे साल धन की वर्शा होगी आपका भाग्य आएगा आपके जीवन में फिर आपको सफल होने से कोई भी नहीं रोक पाएगा इसलिए दोस्तों बस एक जनवरी दो हजार चॉबीस के दिन दो चार मिनट का समय निकाल करके एक रुपए के सिक्के के उस उपाय को कर लीजिए जिसके बारे में हमारे वेद पुरान में बताया गया है जो प्राचीन काल के समय का बहुत ही ताकतवर और अचूक उपाय है इसलिए यदि चाहते हैं कि माता लक्ष्मी की कृपा सदैव आप पर और आपके परिवार पर बनी रहे माता के आशीरवाद से आप अपने जीवन में बहुत ही आगे जाई आपके जीवन में माता लक्ष्मी के आशीरवाद से धन की वर्शा हो तो पूरी सच्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ कॉमेंट बॉक्स में लिग दीजिए माता लक्ष्मी की जय और यदि आप माता लक्ष्मी के सच्चे भक्त है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और कमेंट बॉक्स में अपनी राश्य भी डाल दीजिएगा आपकी राश्य के अनुसार कोई ऐसा उपाय होगा जो नए साल के दिन करके आप लाभ पा सकते हैं वह हम कमेंट के रिपलाई में बता देंगे परन्तु वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा सबसे उपाय है धन में वृद्धि का महा उपाय दोस्तों यदि आप चाहते हैं कि माता लक्ष्मी के आशीरवाद से आपकी तिजोरी में जो भी रुपए पैसा रखा हुआ है उसमें वृद्धि हो उसमें बढ़ोतरी हो तो दोस्तों ये छोटा सा उपाय कर लीजिए जो आपको हम बता रहे हैं और इस उपाय को करने के बाद माता लक्ष्मी के आशीरवाद से आपके जीवन में जो भी धन आएगा उसमें वृद्धि होगी, रुपए, पैसे में अपने आप होने लगेगी आपका बैंक बैलन्स अपने आप बढ़ने लगेगा यदि आपने ये छोटा सा उपाय सही मुहूर्थ पर कर लिया जिसके बारे में हम आपको इस वीडियो में तंत्र शास्त्र के अनुसार बताने जा रहे हैं ये बहुत छोटा सा उपाय है परंतु एक अचूक उपाय आपके जीवन में धन की वृद्धि जरूर करेगा आपको केवल नए साल वाले दिन शाम के वक्त एक पीतल की कटोरी लेना है उसमें पूरा गंगा जल भर देना है उसमें आपको रुपए का सिक्का डाल देना है यह उपाय आप सूर्यास्त के बाद करना है अब आपको कटोरी को अपनी छट पर ले जाकर के रख देना है अगले दिन को आपको नहाने धोने के बाद उस कटोरी को उठा कर के लाना है उस कटोरी से एक रुपए का सिक्का उठाना है और लाल कपड़े में लपेट कर अपनी तिजोरी या अलमारी में दक्षन दिशा में रख देना है यदि आपने इतना उपाय सही मुहूर्थ पर कर लिया तो ये सिक्का आपके जीवन में माता लक्ष्मी का एक वरदान और आशिरवाद जाएगा जिसके बाद ये सिक्का आपके मन में धन खींचने का काम करेगा ये सिक्का एक चुम्बक की तरह काम करेगा जिसके चलते आपके जीवन में धन खींचा हुआ चला आएगा आपके जीवन में धन आने के रास्ते खुल जाएंगे क्योंकि इस सिक्के पर माता लक्ष्मी का आशीरवाद और वर्दान नए साल के दिन बढ़ जाएगा ध्यान रखिएगा दोस्तों ये उपाए आपको इसी तरह से सही मुहूर्थ पर करना है और यकीन आज के दिन कई करोड़ पती व्यक्ति जो है साल के पहले दिन माता लक्ष्मी धर्ती पर आती है यदि आपने ये कर लिया तो माता लक्ष्मी के आशीरवाद से आपके जीवन में धन की वृद्ध होने से कोई भी नहीं रोक पाएगा दूसरा उपाए है शुक्र ग्रिह को मजबूत करने का महाउपाए दोस्तों यदि आपके जीवन में आप बहुत मेहनत करते हैं बहुत परिश्रम करते हैं परन्तु आपको उसका फल नहीं मिलता आपके पास पैसा तो आता है परन्तु बेफिजुल में उड़ जाता है तो इसकी मुख्य वजह क्या है? इसकी मुख्य वजह है कि आपका शुक्र ग्रिह कमजोर है और जिस व्यक्ति का भी शुक्र ग्रिह कमजोर होता है उस व्यक्ति के जीवन में कभी भी धन टिकता नहीं है और नए साल के दिन, यदि आपने एक रुपए के सिक्के का वह उपाय कर लिया, जो आपको हम बताने जा रहे हैं, तो इतना करने से आपका शुक्र ग्रह मजबूत हो जाएगा और दूसरी तरफ इस उपाय को करने के बाद आपका शुक्र ग्रह सदैव आपका साथ देगा आप यह उपाए नए साल की शाम को करना है शाम के वक्त आपको दो एक एक के सिक्के लेना है आपके घर पर जो भी पूजा घर है वहाँ पर आपको जाना है इन दोनों सिक्कों को हाथ में पकड़िए माता लक्ष्मी के सामने आपको एक घी का दीपक जलाना है और इन सिक्कों को हाथ में पकड़ने के बाद माता लक्ष्मी के बीज मंत्र का जाप ग्यारह बार आपको करना है ग्यारह नंबर माता लक्ष्मी को बहुत ही ज्यादा प्रिय है बीज मंत्र है महा लक्ष्मी हम फिर से रिपीट रहे हैं दोस्तों, महालक्ष्मी मंत्र का जाप सिर्फ ग्यारह बार आपको करना है, इन दोनों सिक्कों में एक सिक्का आपको अपने पर्स में हमेशा के लिए रखना होगा, दूसरे सिक्के को अपनी तिजोरी या अलमारी में पूर्व दिशा में रख देना होगा. लाल कपड़े में लपेटने के बाद ये छोटा सा उपाय यदि आपने नए साल के दिन कर लिया, तो मान के चलिए, माता लक्ष्मी की कृपा आप पर इस तरह से बनी रहेगी, जिसके बाद हमेशा आपका शुक्र ग्रिह आपका साथ, क्योंकि शुक्र ग्रिह का नियंतरन मा दोस्तों, सिक्के जिनको आपने हाथ में पकड़ा था, माता लक्ष्मी के सामने ये दोनों सिक्के अभिमंतरित हो चुके हैं, और ये सिक्के आपका शुक्र ग्रिह का साथ आपको इस तरह से दिला देंगे, जिसके बाद आपके जीवन में जो धन आएगा, उसमें वृद और ये सिर्फ आपको फायदा पहुचेगा। अगला उपाए है धन हासिल का महा उपाए। यदि आप चाहते हैं कि आपके जीवन में धन की वर्शा हो, आपके जीवन में इतना धन हो, जिसके बाद आपको धन की कमी ना हो माता। लक्ष्मी के आशिरवाद से आपके पेड़ी भी पैसों पर राज करें, तो बस एक छोटा सा उपाय आपको नए के दिन करना है, जो आपको हम जा रहे हैं। नए साल के सूर्यास्त के बाद बस एक काम कीजिएगा, नहाँ धोलीजिएगा, लाल कपड़े पहन, क्योंकि माता लक्ष्मी को लाल रंग बहुत प्रिये है। इस पोटली बनाते हुए मौली धागे का प्रियोग कीजिएगा, इस पोटली को अपने हाथ में पकड़िए, और माता लक्ष्मी के बीज मंत्र का जाप ग्यारह बार आपको करना है। यह पोटली जैसे ही आप अपने तिजोरी में रख देंगे या अलमारी में रख देंगे, तो यह पोटली आपके जीवन में एक चुम्बक बन जाएगी, जो धन खीचने काम करेगी। यह पोटली अभिमंत्रित होने के कारण माता लक्ष्मी का वह आशीरवाद आपके लिए बन जाएगी, जिसके बाद आपके जीवन के आर्थिक कष्ट और आर्थिक परेशानी खत्म हो जाएगी। और आपके जीवन में धन आएगा, जिसकी आप कलपना नहीं कर सकते। दोस्तों, पूज्य गुरुजी ने अभी अपनी दो दिन पहले की शिव महापुरान की कथा में साथ फूल और साथ दीपक वाला एक ऐसा विशेश उपाय है, जो उन्होंने आज तक अपनी किसी भी कथा में नहीं बताया। पूज्य ने कहा कि जब आपके हाथ तंग चल रहे हो, जब रूपए पैसे कहीं से हासिल ही न हो पा रहे हो, जीवन में चारों तरफ से सिर्फ और सिर्फ परिशानियां आ गई हो, उनसे बाहर का कोई रास्ता न दिखाई पड़ रहा हो, व्यापार, फैक्टरी, नौकरी, दुकान, ये कुछ भी न चल रहा हो, चारों तरफ से नुकसान ही नुकसान हो रहा हो, तो आपको ये एक उपाए सिर्फ एक दिन कर लेना है, और गुरू जी ने कहा कि आप कुछ ही दिनों में देखेंगे कि आपके जीवन में कितना बड़ा चमतकार हुआ है, धन लेके न आर्ग शीर्ष के इन विशेश दिन में यदि आप ये उपाए कर लेते हैं, और इसी के साथ साथ पूज गुरू जी ने कहा कि यदि आप शिवलिंग के सामने और माता लक्षमी के सामने शहद की एक बूंद से उपाए कर लेते हैं, तो जीवन के सारे संकट समाप्त हो जा और साथ दीपक ले लेने हैं। साथ यानी सेवन देखिए। साथ फूल आप जो भी लेंगे, वो महादेव को प्रिय होने चाहिए। आपको ऐसे ही फूल लेने हैं, जो कि बहुत प्रिय होते हैं। जैसे आप किसी भी सफेद रंग के फूल का प्रयोग कर सकते हैं। क्योंकि सफेद रंग के फूल महादेव को बहुत ही प्रिय होते हैं। या फिर आपके घर के आसपास कनेर के पुष्प हैं, तो उनका भी प्रयोग कर सकते हैं। या फिर आंकडे के हैं, तो उनका भी आप प्रयोग कर सकते हैं या फिर किसी भी रंग के फूल जो आपके घर के आसपास हो और महादेव को प्रिय हो वो आप प्रयोग कर सकते हैं यदि आपके पास नहीं है तो किसी भी फूल वाली दुकान से आप फूल खरीद लीजिए और उनमें से साथ ले लेने हैं देखिए, बस आपको ध्यान रखना है कि केटकी का पुष्प नहीं होना चाहिए क्योंकि केटकी का पुष्प हम लोग शिवलिंग में समर्पित नहीं करते हैं अब ये फूल आपको अपने किच्चन में रखना है देखिए, अपने किच्चन में जो मटका रखते हैं यानि जो बाल्टी रखते हैं किच्चन में जो आप पीने वाला पात्र रखते हैं उसके बगल में ही आपको ये रखना है बहुत से ऐसे घर होते हैं जो मटके का प्रयोग करते हैं परन्तु अब सर्दियों का समय आने वाला है, तो हो सकता है कि आप मठके का प्रयोग ना हो, बलकि बाल्टी का प्रयोग करते हो, तो आपकी जो बाल्टी या मठका या जो कुछ भी किच्चन में रखा हुआ है, उसी के बगल में आपको एक कटोरी रख लेनी है, और उसी कटोरी में आपको ये साथ फूल रख लेने है, साथ फूल रखने के बाद आपको इसी के बगल में साथ दीपक ले लेने है, साथ दीपक आप मिट्टी के भी ले सकते हैं, या फिर आप अपने घर पर शुद्ध आटा मार कर उनका भी दीपक तयार कर सकते हैं। इन सात्तों दीपक में आपको घी का प्रयोग करना है और साथ ही साथ लंबी रूई की बाती का उपाय करना है। किचन में हम लोग जो भी दीपक प्रज्वलित करते हैं उसमें हम लोग लंबी की बत्ती का ही उपाय करते हैं। इसलिए आपको का उपाय कर लेना है। देखिए, दीपक आपने रख लिए, ये साथ फूल रख लिए, अब आपको इन दीपकों को प्रज्वलित कर लेना है। फिर उसके बाद दीपकों का पूजन करने के बाद इन्हें प्रज्वलित हो जाने दीजिए। और फिर इस देव दीपा वली के पूरे दिन में, किसी भी समय आप इन सातों पुष्पों को उठा कर, यानी सातों को उठा कर, किसी भी महादेव के मंदिर में पहुँच जाए, किसी भी शिवालय में पहुँच जाए। यदि आप शिवालय में जा सकते हैं, तो किसी भी पी इन चारों जगहों में से किसी भी जगह में पहुँच कर आपको ये सातों पुष्प समर्पित कर देना है, यानि ये सातों फूल समर्पित कर देने हैं. यदि शिवलिंग के उपर समर्पित कर रहे हैं, तो एयोम नमह शिवाय मंत्र समर्ण करते हुए शिवलिंग के उपर समर्पित कर दीजिए, या फिर किसी भी व्रिक्ष में समर्पित कर रहे हैं, तो ऐसे ही समर्पित कर दीजिए. और आपको माता लक्ष्मी का समरण करते हुए, माता लक्ष्मी का ध्यान करते हुए, आपके जीवन में जो धन धानने की समस्या है, उसको दूर करने की प्रार्थना करते हुए, ये फूल थोड़ी देर समर्पित रहने दीजिए, और फिर सबसे आखिर में आपको एक फूल लेनी है कि आप मेरे घर में अजमान हूँ, मेरे जीवन जो दुर्भाग्य चल रहा है उसको समाप्त करिए और फिर ये एक फूल लेकर आपको अपने घर आ जाना है। पूज्य गुरुजी ने कहा कि आप अगले साल स्वयम देखिएगा कि आपके जीवन में जितना है। आपने धन हासिल की कामना की थी। माता लक्ष्मी की से उससे कहीं आपको ज्यादा धन हासिल होगा। आपका दुर्भाग्य जीवन के सारे संकट समाप्त होंगे। और धन, दौलत, संपदा की कभी कमी नहीं होगी। दोस्तों, ये विशेश उपाए आप इस देव दीपावली में जरूर करिएगा। उपाए जरूर करना है क्योंकि पूरे साल में सिर्फ एक बार ही आपको ये मौका मिलता है। और आप इस उपाए को जरूर करिएगा। चलिए अब जानते हैं गुरुजी द्वारा बताये गए दूसरे खास उपाए के बारे में ये भी आपके जीवन में धन-धान्य की हासिली करवाने के लिए ही है। क्योंकि गुरुजी ने अपनी पांच दिन पहले की शिव महापुरान की कथा में ये उपाए बताया है। गुरुजी ने कहा है कि जब जीवन में संकट, समस्याएं, तकलीफ, विग्ण बहुत ज्यादा हो, तब आपको ये उपाए कर लेना चाहिए।